Hi everyone, welcome again in K B C. आपका kbc में बहुत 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 स्वागत है। जैसे कि हम पढ़ रहे थे फर्स्ट ग्रेड के लिए एक नया सीरीज लेकर आए हैं आपके लिए, ट्रिक वाली क्लास। ये जो फर्स्ट थी, सेकंड थी, थर्ड थी, उसका जो रिस्पॉन्स मिला है उस सब के लिए आपको बहुत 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 धन्यवाद। उसी सीरीज में आज जो लाया हूं ना वो तो मतलब और ही ज्यादा बेहतरीन है। कुछ ऐसे क्वेश्चन जैसे कि पिछले तीन सीरीज में तो क्या थे, केवल मैथ के क्वेश्चन थे, आज मैथ के नहीं है, साइंस से रिलेटेड यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री के कुछ ऐसे क्वेश्चन जिनका आंसर हमेशा क्या होता है, शून्य होता है। और इन पांच में से एक क्वेश्चन पक्का मिल जाएगा आपको कि वहां पे होता ही है। क्वेश्चन बच्चा घूम जाता है और लंबी सी एकदम लिखी हुई होती है गाथा और आपको आंसर देना होता है शून्य। ठीक है, तो ये कैसी लगी क्लास, उससे पहले पूरा वीडियो देखना, फिर आप बताना कि क्लास आपको कैसी लगी। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन स्टार्ट करता हूं। पहला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन में न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है। जो हाइड्रोजन है, तत्व है हाइड्रोजन, उसमें न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो इसका आंसर ध्यान रखना क्या होता है, शून्य। एकमात्र तत्व है जिसमें न्यूट्रॉन, जो न्यूट्रॉन होता है उनकी संख्या क्या होती है, शून्य होती है। बाकी सब में न्यूट्रॉन जरूर मौजूद होगा, इसीलिए हाइड्रोजन का पूछा जाता है। ठीक है, हाइड्रोजन के जो समस्थानिक है उनमें न्यूट्रॉन होते हैं। ठीक है, उनके बारे में मैंने आपको पूरा डिटेल में पढ़ाया हुआ है जब मैंने पूरी क्लासेस ली है। साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री कंप्लीट हो गई है, आप जाके आई बटन में मैं प्लेलिस्ट की लिंक डाल दूंगा, वहां पे जाके भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फेवरेट है ये क्वेश्चन, कोई भी एग्जाम हो ये क्वेश्चन जरूर मिलेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में ऐसा ही कुछ है कि इसको भाषा बहुत बड़ी बनती है और आंसर आता है शून्य। तो पहले का आंसर शून्य। दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक कुली साठ केजी का भार सिर पर रखकर एक समतल सड़क पर चल रहा है, उसके द्वारा भार के प्रति भार के प्रति भार के प्रति किया गया कार्य कितना होगा? ये क्वेश्चन है आपके सामने। ठीक है, ये कभी दे देगा साठ, कभी दे देगा सत्तर, कभी दे देगा अस्सी, और जब सत्तर अस्सी आ जाता है तो हम कोई फॉर्मूला लगाने की सोचते हैं, परंतु इसका आंसर क्या होता है, शून्य। जब भी कहा जाए, जब भी कहा जाए कुली है, कुली है, ठीक है, उसने भार उठा रखा है और वो चल रहा है, तो उसने भार के प्रति जो अपना भार रखा हुआ है उसके लिए या उसके उस पर कितना कार्य किया, तो आंसर हमेशा आता है क्या, शून्य, जीरो, शून्य। इसका भी था शून्य, जीरो। ठीक है, क्या आंसर आएगा, जीरो। शाहरुख खान वाला जीरो। क्यों? क्योंकि देखो, क्योंकि इसलिए क्योंकि बल तो उधर लग रहा है, भार उठाने में बल उधर लग रहा है यानी ऊपर की साइड, और जा वो इस साइड रहा है, जा वो इस साइड रहा है, तो देखो इस बल और विस्थापन में एंगल कितना हो गया, नब्बे डिग्री। और जो फॉर्मूला होता है वर्क डन का, एफ एस कोस थीटा, मैंने पूरी डिटेल में पढ़ाई हुई है, आप जाके देखें, आपको एकदम अच्छे समझ में आ जाएगा। वर्क एंड एनर्जी एक चैप्टर पूरा मैंने कंप्लीट कराया हुआ है। तो इसलिए जब कोस नाइंटी की वैल्यू क्या होती है, जीरो हो जाती है, ठीक है। यही क्वेश्चन एक और पूछा जाता है, ये तो भार उठा के चल रहा है तब तो जीरो करना है, परंतु जब भार उठाया तब कितना कार्य होगा, उसके लिए आपको वीडियो देखने पड़ेंगे, ठीक है। जब उठा के चल रहा है तभी जीरो करना, वरना जीरो मत करना। ध्यान रखना कि भार उठ रख कर एक समतल सड़क पर चल रहा है, उठा नहीं रहा, पर उठा लिया उसने फिर चल रहा है, तब क्या होगा, जीरो। तो कभी भी ये क्वेश्चन आए तो इसका आंसर आपको शून्य देना है। बहुत चांसेस है ये क्वेश्चन आए। यहाँ सिक्सटी के जी दे देगा, सत्तर के जी दे देगा, एक पुलिस भाषा को थोड़ा घुमा भी सकता है, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आंसर इसका शून्य आता है, कोई भी केस वेस कुछ नहीं है, सीधा शून्य लगाना है। देखते क्वेश्चन, एक व्यक्ति वर्ताकार पथ पर, मैं इसको समझाता भी हूं आपको, वर्ताकार पथ पर चलना शुरू करता है तथा पुनः अपनी प्रारंभिक स्थिति पर पहुंच जाता है, तो उसके द्वारा तय किया गया विस्थापन का मान कितना होगा या विस्थापन कितना होगा। क्या कह रहा है ये समझने की कोशिश करना अच्छे से, फिर कभी भूलोगे भी नहीं। देखो क्या कह रहा हूं, ये एक वर्ताकार पथ है, ठीक है। वर्ताकार पथ पे ये बिंदु ए पे एक व्यक्ति खड़ा है, ठीक है। ये घूमना स्टार्ट किया, वापिस इसी पोजीशन पे, ये बी भी वापिस इसी पोजीशन पे क्या गया, पहुंच गया। तो इसके द्वारा विस्थापन कितना होगा, तो विस्थापन होगा शून्य। मैं बात कर रहा हूं विस्थापन की, विस्थापन तो क्या होगा, शून्य, दूरी नहीं होगी, दूरी क्या हो जाएगी, इसकी परिधि टू पाई are. ऐसे क्वेश्चन मैंने कराए हुए हैं। विस्थापन क्या होगा, शून्य। जब कभी भी जिस स्टार्ट से, जिस पॉइंट से हम स्टार्ट करें वापस घूम घुमा के उसी पॉइंट पे आ जाए तो विस्थापन क्या होता है, शून्य। विस्थापन बेसिकली होता क्या है, प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति, कैसे आया किस तरह आया कोई मतलब नहीं है। प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच में जो न्यूनतम दूरी है वही विस्थापन होता है। यहाँ पे प्रारंभिक और अंतिम स्थिति क्या है, सेम है, तो दूरी बीच में कितनी होगी, शून्य, तो आंसर क्या हो जाएगा, शून्य। इसी क्वेश्चन को ऐसे बोल देगा, राम एक वर्ताकार मैदान में घूम रहा है, वो घूमता घूमता वापस अपनी पोजीशन पे पहुंच गया, स्थिति पे पहुंच गया, तो राम द्वारा किया गया कार्य बताओ, सॉरी राम द्वारा विस्थापन कितना किया गया है, कार्य नहीं तय किया गया विस्थापन बताओ, तो आंसर क्या दे दोगे, शून्य शून्य। कैसा लग रहा है ये क्लास, अच्छी लग रही है? क्वेश्चन ऐसे ऐसे आ जाए, ट्रिक वाले, ट्रिक है सारी ट्रिक वाली। तो यदि अच्छी लग रही है तो एक काम करना, पहली दूसरी तीसरी तीनों वीडियो देख देना, प्लेलिस्ट पे जाओ, चैनल है, चैनल की प्लेलिस्ट पे जाओ, और जो इसे फेसबुक पे देख रहे हैं, जाके यूट्यूब पे सर्च करना keshav bhanu classes. क्या? keshav bhanu classes, आपको हमारा चैनल मिलेगा, kbc है ना, keshav bhanu classes नाम से। आप वहां पे जाना, वहां पे प्लेलिस्ट पे जाना, प्लेलिस्ट में जाना, लिखा हुआ है special class for first grade या ट्रिक वाली क्लास। वहां पे आपको इसके पिछले तीन पार्ट भी मिल जाएंगे, जिनमें भी इतनी बेहतरीन ट्रिक्स बताई हुई है कि आपके मतलब क्वेश्चंस यूं मक्खन की तरह बनेंगे, ठीक है। तो आप देख लेना, उनको भी जरूर देखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। यदि पृथ्वी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से सत्रह गुनी अधिक चाल से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा पर वस्तु का भार होगा। तो भूमध्य रेखा पर वस्तु का भार क्या होगा? क्या हो रहा है, मान लो पृथ्वी गोल है, वो घूम भी रही है अपनी, है ना, घूम भी रही, एक तो सूर्य के चारों ओर घूम ही रही है, परंतु खुद भी क्या है, घूम रही है, वो खुद घूम रही है। उसके ये जो कोणीय चाल है, जिस चाल से वो घूम रही है, उस चाल को सत्रह गुनी अधिक चाल बढ़ा दिया जाए, मतलब सत्रह गुनी और बढ़ा दे हम, तो वो तब इस पे जो वस्तु है उसका भार कितना होगा? उसका भार होगा साफ शून्य। ये कैसे होगा उसके लिए आपको पूरा लेक्चर पढ़ना पड़ेगा, वो भी मैंने करा रखा है, आप देख सकते हो। परंतु डायरेक्ट यदि क्वेश्चन पूछ ले कि सत्रह गुनी चाल से और अधिक से चली जाए, यदि कोणीय चाल बढ़ा दी जाए, मतलब तेज घूमने लग जाए, तो भूमध्य रेखा, एक तो होते हैं ध्रुव और एक होती है भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा पर भूमध्य रेखा पर कोई भी वस्तु होंगी ना, उसका भार कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। या फिर इसको कहते हैं भारहीनता। भारहीनता आपको कमेंट करके बताना है कि भारहीनता एक और जगह आती है, इसी चैप्टर में मैंने पढ़ाई हुई है, जिन्होंने पढ़ रखा है। एक जगह और होता है जब हम भार शून्य मानते हैं, कब मानते हैं या कब होता है, आपको कमेंट करके बताना है यदि आपने क्लासेस देखी है, ठीक है। तो सत्रह गुनी अधिक चाल से कोणीय चाल से चलने लग जाए तो क्या होगा? आंसर होगा शून्य। एक और क्वेश्चन जिसका आंसर क्या हो गया? शून्य। अगला क्वेश्चन देखो, दो समस्थानिक तत्वों के परमाणु क्रमांकों का अंतर होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। समस्थानिक और परमाणु क्रमांक का अंतर कितना होगा? तो समस्थानिक तत्व क्या होते हैं वो पता है तो आंसर दे दूंगे। समस्थानिक तत्व वही होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक क्या हो, समान हो। समस्थानिक तत्व वही होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक क्या हो, समान हो, मतलब एक ही जैसे हो। द्रव्यमान संख्या यानी भार क्या होगा, अलग अलग होगा, द्रव्यमान अलग होगा, परंतु समस्थानिक क्या होता है, जिनका परमाणु क्रमांक समान है। जब परमाणु क्रमांक समान है तो अंतर क्या होगा? मैं कहता हूं एक तत्व है ए, एक तत्व है बी, ये समस्थानिक है यानी परमाणु क्रमांक इसका भी चार है तो इसका भी क्या होगा, चार होगा।
तो इन दोनों के बीच में जो अंतर होगा क्या होगा, चार माइनस चार कितना आएगा, शून्य। तो हमेशा दो समस्थानिक तत्वों के परमाणु क्रमांकों का अंतर क्या होता है, शून्य होता है। ऐसे ही सम इलेक्ट्रॉनिक होते हैं, समभारिक होते हैं। इनके बारे में यदि आप चाहते हो कि मैं बताऊं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और कैसा लगा ये वीडियो, पांच ही क्वेश्चन होते हैं ट्रिक वाले में, हम पांच का डिस्कशन करेंगे आज। जिनके सबके आंसर क्या थे, शून्य थे। क्या आप चाहते हो, क्या आप चाहते हो कि एक और सीरीज लाए जिनमें भी जो भी क्वेश्चन है उनके आंसर क्या हो, हमेशा शून्य हो, तो आपके लिए वो भी पेश कर दी जाएंगे। उसके लिए आपको सिंपल सा एक ही काम करना है कि इस वीडियो को इस वीडियो को पर आपको लाइक करने हैं। जैसे ही कितने लाइक, जितने लाइक, एक सौ पचास लाइक सर, बस ज्यादा की डिमांड करता नहीं मैं आपसे, है ना, लालची नहीं हो रहा, ऐसी कोई बात नहीं है सर, है ना। सिंपल सी है, एक सौ पचास लाइक्स आते हैं तो मैं दूसरा इसका अगला यानी ट्रिक वाली फोर्थ क्लास जिसमें भी मैं कोशिश करूंगा सारों के आंसर क्या हो, शून्य हो, तो उनके लिए भी बता दूंगा, वो भी आ जाएंगी। बस आपको क्या करना है, लाइक करना है। जो फेसबुक पे जो है वो प्लीज प्लीज यूट्यूब पे आए और फेसबुक पे जो भी हमारा पेज है, ग्रुप है, वहां पे जुड़े। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। और नहीं तो आप कहीं भी सर्च कीजिए, फेसबुक पे जाके सर्च कीजिए keshav bhanu classes, हम मिलेंगे। यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए keshav bhanu classes, हम मिलेंगे। सब्सक्राइब कर ले यूट्यूब पे और एक बेल आइकन का बटन होता है उसे क्लिक करें, तीन ऑप्शन खुलेंगे और उसमें आपको ऑल को करना है, ताकि जैसे ही अगली क्लास आए तो आपको और आपको और सिर्फ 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 आपको पता चल जाए कि अगली क्लास आ गई है और आप कभी भी ये मौका ना चुके क्लास देखने का, ठीक है। टेलीग्राम पे भी जुड़िए, keshav bhanu classes सर्च कीजिए, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है ग्रुप की, वहां पे हम आपको अवेलेबल करा देते हैं पीडीएफ। साइंस का जो भी थ्योरी आपको पढ़नी चाहिए उसकी पीडीएफ मैंने वहां अवेलेबल कराई हुई है, तो उसे भी जाके टेलीग्राम पे जाके देखिए। टेलीग्राम पे ग्रुप्स बने हुए हैं, क्वेश्चन दिए हुए हैं, और Twitter पे भी जा सकते हैं, इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पे भी मैं कुछ दिनों में अच्छी अच्छी चीजें आपके लिए अवेलेबल कराने वाला हूं, ठीक है। तो सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके जुड़ सकते हो। कैसी लगी ये क्लास कमेंट करके जरूर बताना, और लाइक तो पता ही है, एक सौ पचास होते ही मैं अगली क्लास दे दूंगा। और मुझे उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है कि एक सौ पचास का आंकड़ा तो एक दिन में ही क्रॉस कर दूंगे आप लोग, क्योंकि क्योंकि मुझे विश्वास है, है ना। चलो कोई नहीं, खैर कोई बात नहीं, नेक्स्ट लेक्चर के साथ जल्द हाजिर होता हूं। तब तक के लिए ध्यान रखिए, अपना पूरा फोकस रखिए स्टडी पे, बाकी कुछ नहीं सोचना, हमें तो स्टडी करनी है, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।